हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। साथियों, Current Affairs शुरू करते हैं। पैंसठवें राष्ट्रमंडल संघ सम्मेलन। दोस्तों, जो विश्व के संसदीय क्षेत्र हैं, संसदीय प्रणाली को विकसित करने और एक दूसरे के नवाचार को समझने एवं एक दूसरे के प्रति समन्वय के लिए कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री अलायंस का सम्मेलन किया गया। यह सम्मेलन पैंसठवां है, राष्ट्रमंडल संघ सम्मेलन पैंसठवां है, जो हैलीफैक्स, हैलीफैक्स कनाडा में किया गया है। इस पे जो हमारे संसदीय क्षेत्र झांसी और ललितपुर उत्तर प्रदेश के हैं, झांसी ललितपुर के संसदीय क्षेत्र के सांसद अनुराग शर्मा, अनुराग शर्मा, इनको सीपीए का कोषाध्यक्ष बनाया गया है। सीपीए का कोषाध्यक्ष बनाया गया है, यानी कि कोषाध्यक्ष बनते ही ये सीपीए में कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री अलायंस में दूसरे पदाधिकारी, दूसरे पदाधिकारी और चौथे सदस्य हैं, चौथे सदस्य यानी भारत के, भारत के ये दूसरे पदाधिकारी भारत के और भारत के चौथे सदस्य हैं, यानी कि चार सदस्य भारत के सीपीए में शामिल हैं, जिनमें से दो सदस्य पदाधिकारी हैं, और दो सामान्य सदस्य हैं, यानी दो और दो चार, चार लोग भारत के हो गए। यानी सीपीए जो है बहुत पुराना संस्था है, बहुत पुराना संस्था है और सबसे बड़ा पार्लियामेंट्री संस्था है। यहाँ पे विश्व के जितने संसदीय प्रणाली है वहाँ के सांसदों का सम्मेलन होता है और कोशिश यही होती है कि जिस देश का प्रतिनिधि वहाँ पहुँचे वहाँ के जो लोकसभा के अध्यक्ष हैं, यानी कि जो निम्न सदन के स्पीकर होते हैं, उनके नेतृत्व में भागीदारी होती है, या वहाँ के जो राष्ट्रपति निर्धारित करें कि किसके नेतृत्व में मंडल जाएगा वहाँ पे जाता है। अनुराग शर्मा को कोषाध्यक्ष बनाया गया और ये पदाधिकारी के रूप में दूसरे और सदस्य के रूप में चौथे भारतीय हैं। सीपीए दुनिया का सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे पुराना अंतर्राष्ट्रीय संघ है। सीपीए में भारतीय प्रतिनिधियों, भारतीय प्रतिनिधियों की कुल संख्या बढ़कर चार हो गई है। जैसे कि मैंने पहले बताया कि जो सदस्य हैं उनकी संख्या चार हो गई है और इन्हीं में से दो सदस्य जो हैं पदाधिकारी हैं और उन्हीं में से एक सदस्य अनुराग शर्मा कोषाध्यक्ष बनाए गए हैं। भारत के लोकसभा स्पीकर कौन है इस समय? ओम बिरला। ओम बिरला लोकसभा अध्यक्ष हैं। इनके नेतृत्व में, इनके नेतृत्व में सौ सदस्यीय, सौ सदस्यीय मंडल ने भाग लिया। सौ सदस्यीय प्रतिनिधि मंडल ने भाग लिया। किसके नेतृत्व में? लोकसभा स्पीकर ओम बिरला के नेतृत्व में। सीपीए की स्थापना 1911 में की गई थी। सबसे पुरानी संस्था है, 1911 में। माना जाता है कि इसमें भी वही देश शामिल होते हैं जो कभी कभी ब्रिटिश प्रांत के क्षेत्र थे या तो उनके, उनसे संबंधित थे। इसका जो मुख्यालय है सीपीए का, ये लंदन में है। अब यहाँ पे प्रश्न देखिए कितने तरह का से बन सकते हैं। पहला प्रश्न तो यही बनेगा कि हाल ही में राष्ट्रमंडल संघ का सम्मेलन कहाँ पे हुआ। दूसरा प्रश्न ये बनेगा कि राष्ट्रमंडल संघ सम्मेलन का आयोजन हैलीफैक्स में किया गया, ये कौन से नंबर का था। तो पहला कहाँ हुआ, तो हैलीफैक्स में, हैलीफैक्स फैक्स कहाँ है? कनाडा में। दूसरा किस नंबर का है? तो यह पैंसठवां है। तीसरा किसे इसमें कोषाध्यक्ष बनाया गया? तो अनुराग शर्मा को। अनुराग शर्मा को बनाया गया कोषाध्यक्ष। क्या बनाया गया? कोषाध्यक्ष। ये कौन से नंबर के भारतीय पदाधिकारी के रूप में सीपीए में? तो दूसरे पदाधिकारी। एवं चौथे सदस्य। अनुराग शर्मा का कौन सी कॉन्स्टिट्यूंसी है? तो झांसी ललितपुर लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी है। सीपीए की स्थापना कब किया गया था? तो सीपीए की स्थापना 1911 में किया गया था। सीपीए मतलब समझ आएगा, कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री अलायंस, इसका मतलब होता है, इसका हिंदी होता है राष्ट्रमंडल संघ सम्मेलन। तो इसकी स्थापना कब किया गया था? 1911 में। और सीपीए का मुख्यालय कहाँ पे है? तो लंदन में, लंदन में। तो इतने प्रश्न आपके बन सकते हैं। अगला पॉइंट है इंडिया एट द रेट हंड्रेड। ये क्या है? ये भारत जब आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो दो हज़ार सैंतालीस में जब यह सौ साल पूरा करेगा, India at the rate hundred, यानी कि दो हज़ार सैंतालीस जब ये सौ साल पूरा करेगा भारत, तो उसके लिए बनाया गया कि प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद, आर्थिक सलाहकार परिषद, इन्होंने क्या किया है? एक रोड मैप जारी किया है, यानी शताब्दी वर्ष दो हज़ार सैंतालीस की ओर और प्रति प्रतिस्पर्धात्मक, यानी कि जब ये शताब्दी ईयर मनाया जाएगा भारत का दो हज़ार सैंतालीस, तब तक के लिए विकास का एक रोड मैप तैयार किया है कि इसमें अभी हमारे पास समय पर्याप्त है, लगभग 25 साल अभी इसमें बाकी है, 75 साल हमारे पूरे हो गए हैं आज़ादी के।
यानी कि छिहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस इस बार मनाया गया। तो ये जो पचहत्तर साल हुआ है, इसमें पच्चीस साल अभी और बाकी है और इस पच्चीस साल में जो विकास किया जाएगा वही हमारे आने वाले दो हज़ार सैंतालीस में एक ऐसा आधार तैयार होगा कि जब हम शताब्दी ईयर मना रहे होंगे, यानी आज़ादी के अपने सौ वर्ष हम मना रहे होंगे, तो हमने कौन-कौन सी उपलब्धियाँ हासिल की हैं उसका प्रदर्शन भी किया जाएगा। लेकिन उन उपलब्धियों को हासिल करने के लिए जो कि पूंजीवादी जो होता है, पूंजीवादी जो होता है, यहाँ पे प्रतिस्पर्धा होता है, और जहाँ समाजवादी होता है वहाँ पे प्रतिस्पर्धा नहीं होता है, वहाँ पे समानता होता है। लेकिन समानता में कहा गया है कि भाई साझे से काम करोगे तो छोटी सी लकड़ी भी नहीं उठेगी, और हर किसी को पता हो कि मुझे ही मिलना है तो पर्वत भी उठा लेगा। तो पूंजीवादी जो कार्य है वो प्रतिस्पर्धात्मक है, यानी जो कार्य पद्धतियाँ जो विकसित करने की रोड मैप तैयार किया गया है उसमें प्रतिस्पर्धात्मकता को ध्यान में रखा गया है। इससे दो हज़ार सैंतालीस में भारत को उच्च आय वाला, भारत को उच्च आय वाला देश बनाने के लिए मार्गदर्शन प्रदान करेगा। कौन करेगा? India at the rate hundred, India at the rate hundred. यहाँ प्रश्न कैसे बनेंगे? जुकाम हो गया दोस्तों, थोड़ा तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन आप लोग मेहनत कीजिए। जितने लोग देखते हैं आप लोगों को देख करके ही हमें एक एनर्जी मिलता है। मेहनत करते रहिए, हम आपके साथ लगे रहेंगे। प्रश्न पूछेगा कि India at the rate hundred क्या है, तो यह विकास के लिए एक रोड मैप है। किसके द्वारा जारी किया गया? आर्थिक सलाहकार, आर्थिक सलाहकार परिषद के द्वारा। इसका क्या मकसद है? शताब्दी ईयर दो हज़ार सैंतालीस को मनाना। पच्चीस वर्ष जो बचे हैं उसमें प्रतिस्पर्धा के रूप में विकास करना। आगे का क्या आधार होगा? उच्च आय वाला, उच्च आय वाला देश बनाना। अब यहाँ पर ध्यान रहे, प्रश्न तो इतने आपके बन जाएंगे, आप कर भी ले जाएंगे, लेकिन दो शब्द को भी आप समझ के चलिएगा कि उच्च आय वाला देश बनाने में और सतत विकास करने में अंतर होता है। उच्च आय के लिए हो सकता है कि भाई टोटल इनकम, टोटल इनकम जो होता है उसका टोटल पॉपुलेशन से, टोटल पॉपुलेशन से डिवीज़न कर देते हैं तो निकल के आ जाता है कि प्रति व्यक्ति आय कितना है, लेकिन इससे हम वास्तविक विकास को नहीं जान सकते। वैसे ये इकोनॉमिक्स का पार्ट है, लेकिन इकोनॉमिक्स के पार्ट में भी आपको समझने की आवश्यकता है कि टोटल इनकम यानी कि ग्रोथ जो होता है, जो वृद्धि और समृद्धि कैसे आंका जाता है, ये आप लोग देखिएगा इकोनॉमिक्स में बेहतर से पढ़ेंगे, क्योंकि उच्च विकास दर, उच्च विकास दर, उच्च विकास दर उच्च समृद्धि को दर्शाए जरूरी नहीं है, लेकिन अगर सतत विकास हो रहा है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो रहा है, सतत विकास हो रहा है तो सही है। इसलिए जो इंडिया एट द रेट हंड्रेड है, ये उच्च आय के साथ साथ में सतत विकास की भी बात करता है। अगला पॉइंट है वैदिक तारामंडल मंदिर। वैदिक तारामंडल मंदिर, देखिए यह जो मंदिर है ये विश्व का सबसे बड़ा मंदिर परिषद होगा, सबसे बड़ा मंदिर परिषद होगा। या पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल के नदिया जिले में मायापुर में स्थित है। बंगाल के नदिया जिले, नदिया जिले के मायापुर में। अब ये जो मायापुर है यहाँ पे इस्कॉन का मुख्यालय है, इस्कॉन का मुख्यालय है।
इस्कॉन क्या है? इस्कॉन है international society of Krishna consciousness. International society of Krishna consciousness को इस्कॉन कहा जाता है और इनका मुख्यालय जो है वो नदिया जिला के मायापुर में है। वहीं पे वैदिक तारामंडल मंदिर का स्थापना किया जाएगा, जो दुनिया का सबसे बड़ा वैदिक मंदिर होगा, सबसे बड़ा वैदिक मंदिर होगा। यह 2024 में बनकर तैयार होगा। अब माना जाता है कि जब यह 2024 में बनकर के तैयार होगा, जो कंबोडिया का अंकोर वाट का मंदिर है, ये भी विष्णु मंदिर है, ये 400 एकड़ में फैला हुआ मंदिर परिसर है। जो मंदिर परिसर है 400 एकड़ में कंबोडिया का अंकोर वाट का, ये भी विष्णु जी का मंदिर है। अभी तक का विश्व का सबसे बड़ा मंदिर यही है। लेकिन जैसे ही वैदिक तारामंडल, वैदिक तारामंडल मंदिर बनेगा, फिर नंबर एक पर विश्व में ये हो जाएगा और ये हो जाएगा नंबर दो पर। इसकी विशेषता क्या है? इसकी विशेषता ये है कि इसमें वैदिक संबंधों के सभी वस्तुओं से परिचय कराया जाएगा, यानी वैदिक काल के बारे में परिचय कराया जाएगा। दूसरी बात है, सभी ग्रहों के बारे में परिचय कराया जाएगा, सभी ग्रहों के बारे में परिचय इसमें होगा। यानी कि जो वैदिक तारामंडल मंदिर बन रहा है, इसके अंतर्गत वैदिक काल से संबंधित समस्त गतिविधियों के बारे में रूबरू कराया जाएगा। यानी कि नंबर एक पर जब वैदिक तारामंडल हो जाएगा तो अंकोर वाट का जो विष्णु मंदिर है कंबोडिया में, कंबोडिया के 400 एकड़ में बने अंकोर वाट मंदिर को पीछे छोड़ देगा, यानी कि फिर यह नंबर दो पे हो जाएगा, नंबर एक पर वैदिक मंदिर होगा। अब यहाँ से प्रश्न कैसे आएंगे? यहाँ से प्रश्न आएंगे कि हाल ही में सबसे बड़ा विश्व का मंदिर कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये बंगाल, पश्चिम बंगाल के नदिया जिले में बनाया जा रहा है। तो इस्कॉन का मुख्यालय जो है, इस्कॉन के बारे में आप लोगों को पता होगा कि यह इस समय विश्व के लगभग माना जाता है कि सौ देशों में, सौ देशों में कृष्ण भक्ति को, को फैलाने का कार्य कर रही है, फैलाने का कार्य कर रही है और कृष्ण मंदिर बनवाती है। ये कौन बनवाता है? इस्कॉन। इस्कॉन का मतलब क्या होता है? International society of Krishna consciousness. International society of Krishna consciousness जो है ये इस्कॉन का फुल फॉर्म है और ये सौ देशों में लगभग काम कर रही है, लेकिन इसकी जो मजबूत नींव है वो भारत में है। सबसे बड़ी मंदिर, सबसे बड़ा गीता, सबसे बड़ा काव्य महाभारत, यानी जितने भी चीज़ें हैं इसकी स्थापना भारत में किया जा रहा है और पूरे विश्व में गीता को बांटने का कार्य, पूरे विश्व में गीता को प्रचारित करने का, कृष्ण भक्ति को प्रचारित करने का, कृष्ण मंदिर को बनवाने का ये जो दायित्व है ये इस्कॉन संस्था अपने दायित्वों को निभा रही है। तो प्रश्न ये आएगा कि विश्व का सबसे बड़ा मंदिर कहाँ बन रहा है? तो वैदिक मंडल, वैदिक तारा मंडल मंदिर पश्चिम बंगाल में बन रहा है। अभी तक कौन था? तो कंबोडिया का था अंकोर वाट मंदिर। अब जो है वैदिक मंदिर बन जाएगा, वैदिक तारा मंडल पश्चिम बंगाल में जो नदिया जिले में है। ये कब पूरा होगा? 2024 में पूरा होगा। और इसमें क्या-क्या विशेषता होगी? तो इसमें विशेषता होगी वैदिक काल से संबंधित जानकारी एवं सभी ग्रहों के बारे में जानकारी प्राप्त होगा। यानी एक प्रश्न और आ सकता है कि इस्कॉन का मुख्यालय कहाँ पे है? तो इस्कॉन इतनी बड़ी संस्था है, सौ देशों में काम कर रही है, लेकिन इसका जो हेडक्वार्टर है वो मायापुर में है। नदिया, पश्चिम बंगाल के नदिया जिले में मायापुर में। अब यहाँ पे सोचे कि यहीं क्यों है, क्योंकि कृष्ण भक्ति तो मथुरा में ज़्यादा व्याप्त है, तो फिर हेडक्वार्टर यहाँ कैसे? तो आपको याद होगा चैतन्य प्रभु अचिंत भेदा भेदवाद, अचिंत भेदा भेदवाद, इसके संस्थापक चैतन्य प्रभु हैं और इन्होंने ही कृष्ण भक्ति को उठाया था। इन्होंने कृष्ण भक्ति में अपने आप को लीन करके एक संघ बनाया था, गोस्वामी संघ।
गोस्वामी संघ बनाया था और इनको दायित्व दिया था कि कृष्ण भक्ति को आप प्रचारित कीजिए। और चैतन्य महाप्रभु ने अचिंत भेदाभेदवाद के रूप में जब कृष्ण भक्ति को प्रचारित किया, इनका जन्म नदिया जिले में ही हुआ था और नदिया जिला के मायापुर में हुआ था। और यही वजह है कि इस्कॉन ने अपना हेडक्वार्टर मायापुर में बनाया था। अब ये भी एक पॉइंट है, दूसरा पॉइंट और भी हो सकता है, जो इस्कॉन संस्था जो कि ऐसा तो है नहीं कि एकदम देव रूपी रही है, ये भी संस्था इंसान के द्वारा बनाया गया है और जो वैष्णव भक्त हैं, कृष्ण भक्त हैं, उन्होंने इस संस्था को बनाया है। इस संस्था के बारे में पूरे विश्व में लोग जानते हैं और कृष्ण भक्ति का प्रचार प्रसार करने का दायित्व उन्होंने उठा रखा है, जो कि बखूबी निभा भी रहे हैं और एक हिंदुस्तानी कल्चर होने के नाते ये बेहतर भी है, जिसे विश्व भी रूबरू हो रहा है। तो ये ऐसे प्रश्न आएंगे। अगला पॉइंट है साइरेक्स 2022। अब ये क्या है? तो ये एक सैन्य अभ्यास है। साइरेक्स 2022 एक सैन्य अभ्यास है। तो इंडियन कोस्ट गार्ड यानी कि भारतीय तटरक्षक बल का दसवां संस्करण है। इसमें लगभग सोलह सॉरी चौदह मित्र हैं, लगभग सोलह मित्र राष्ट्र और चौबीस पर्यवेक्षक, चौबीस पर्यवेक्षक इसमें शामिल हुए। यानी आप कह सकते हैं कि भारत समेत इसमें इकतीस देशों ने भागीदारी किया। टोटल भारत समेत इकतीस देशों ने इसमें भागीदारी किया, जिसमें सोलह मित्र देश शामिल हैं। अब साइरेक्स का दसवां संस्करण है ये। भारतीय तटरक्षक बल ने दसवां संस्करण का आयोजन चेन्नई के तट पे किया। कहाँ पे किया? चेन्नई के तट पे किया। किसके द्वारा इसका आयोजन किया गया? तो आयोजन जो है भारतीय तटरक्षक बल के राष्ट्रीय समुद्री तलाशी एवं बचाव बोर्ड के द्वारा, समुद्री तलाशी एवं बचाव बोर्ड के द्वारा किया गया। इसमें सोलह मित्र देश और चौबीस विदेशी पर्यवेक्षक शामिल हुए। भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना, आईसीजी की स्थापना 18 अगस्त 1978 में किया गया था। और इस समय आईसीजी के अध्यक्ष हैं बी एस पठानिया। वैसे ये नहीं पूछेगा अध्यक्ष कौन है, लेकिन आप लोग जानते रहिए कि बी एस पठानिया जो है इसके अध्यक्ष हैं। इसका स्थापना पूछ सकता है अगर कोर्ट में दे दिया तो कि भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना कब हुआ था, तो 18 अगस्त 1978 को हुआ था। और ये भी पूछ सकता है कि साइरेक्स 2022 का जो अभ्यास हुआ किस तट पे हुआ, चेन्नई तट पे हुआ। इसको किसके द्वारा आयोजित किया गया, तो भारतीय तटरक्षक बल के द्वारा आयोजित किया गया, लेकिन राष्ट्रीय समुद्री तलाशी एवं बचाव बोर्ड ने इसका आयोजन किया, जो भारतीय तटरक्षक बल का एक अंग है, एक अभिन्न हिस्सा है। इसका पूछ सकता है कि कौन सा संस्करण है, तो दसवां संस्करण है। और इसमें कितने देश शामिल हुए, तो 16 मित्र देश और 24 विदेशी पर्यवेक्षक इसमें शामिल हुए। तो साथियों, ये, ये रहे हमारा आज का क्लास। मैं अपने क्लास को यहीं पे समाप्त करता हूँ और आप लोगों से निवेदन करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, लाइक करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।